आज के इस वीडियो में हम लोग बारहवीं कक्षा के अर्थशास्त्र विषय के चैप्टर संख्या चौदह की कुछ महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों पर परिचर्चा करेंगे। अर्थशास्त्र चैप्टर संख्या चौदह, जिसका नाम है मांग एवं पूर्ति बलों के सरल प्रयोग। आइए प्रश्न शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, संतुलित कीमत क्या है? आपका उत्तर होगा, जिस कीमत पर वस्तु की मांग तथा वस्तु की पूर्ति आपस में बराबर हो जाए, उसी कीमत को संतुलित कीमत के नाम से जानते हैं। कीमत का संतुलन मांग और पूर्ति के द्वारा तय होता है। दूसरा प्रश्न है, एक व्यक्ति वस्तु की मांग क्यों करता है? एक व्यक्ति वस्तु की मांग क्यों करता है? आपका उत्तर होगा, एक व्यक्ति वस्तु की मांग इसलिए करता है क्योंकि वस्तु में उपयोगिता निहित होती है और व्यक्ति वस्तु की मांग मांग के नियम के द्वारा करता है, अर्थात ऊंची कीमत पर कम वस्तु का मांग करता है और कम कीमत पर अधिक वस्तु की मांग करता है। यही कारण है कि क्रेता का मांग वक्र बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरता होता है। अगला प्रश्न है, वस्तु की पूर्ति से आप क्या समझते हैं अथवा विक्रेता के द्वारा वस्तु की पूर्ति क्यों की जाती है? आपका उत्तर होगा, वस्तु की पूर्ति विक्रेता के द्वारा की जाती है जिसका उद्देश्य वस्तु को बेचकर लाभ अर्जित करना होता है और वस्तु की पूर्ति पूर्ति के नियम के द्वारा होता है। कम कीमत पर कम पूर्ति और अधिक कीमत पर अधिक पूर्ति वस्तु की कीमत तथा वस्तु में धनात्मक संबंध या सीधा संबंध को दर्शाता है और पूर्ति वक्र की रेखा बाएं से दाएं ऊपर की ओर बढ़ता है। अगला प्रश्न है, कीमत की उच्चतम सीमा से आप क्या समझते हैं? कीमत की उच्चतम सीमा से आप क्या समझते हैं? आपका उत्तर होगा, कीमत की उच्चतम सीमा उस कीमत को बताती है जिसे विक्रेता सरकारी हस्तक्षेप होने पर अधिकतम कीमत के रूप में प्राप्त करती है। अगला प्रश्न है, कीमत की न्यूनतम सीमा से आप क्या समझते हैं? उत्तर होगा, कीमत की न्यूनतम सीमा उस कीमत को बताती है जिसे सरकार बाजार में वसूली जाने वाली न्यूनतम कीमत के रूप में निर्धारित करती है। अगला प्रश्न है, मांग और पूर्ति बलों का सरल प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है? आपका उत्तर होगा, मांग और पूर्ति बलों का सरल प्रयोग कई क्षेत्रों में किया जाता है, जैसे लगान निर्धारण में, मजदूरी के निर्धारण में, ब्याज के निर्धारण में और खाद्यान्न के उपलब्धता में।
और अगला प्रश्न है कि मजदूरी के निर्धारण में मांग एवं पूर्ति बलों का उपयोग को स्पष्ट करें। आपका उत्तर होगा, मजदूरी वह कीमत है जो श्रमिकों को उत्पादन कार्य में उसकी सेवाओं के बदले में नियोजक द्वारा चुकाया जाता है, अर्थात श्रम की कीमत मजदूरी कहलाती है। विद्वानों के अनुसार मजदूरी का निर्धारण श्रम की मांग तथा श्रम की पूर्ति द्वारा निर्धारित होती है। अर्थात जब श्रम की मांग और श्रम की पूर्ति आपस में बराबर हो जाती है तो उसी बिंदु पर मजदूरी का निर्धारण होता है। ये रहा अर्थशास्त्र चैप्टर संख्या चौदह के महत्वपूर्ण लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न। अगले चैप्टर के महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए हम लोग अगले क्लास में मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।